सब लोगों ने पूचा कि विकास दिविकीर्टी जीस से प्रेम पर आप जरूर पूछ लीजेगा उस तरह के सवाल भी आए कि गल्फरेंड नहीं मान रही, बॉइफरेंड नहीं मान रही, पापा नहीं मान रही, मम्मी नहीं मान रही कन्फ्यूज हैं कि करियर पर फोकस करें, कि प्रेम पर फोकस करें, आदी इत्यादी ये तो बहुती ओपन इंडिट सवाल हुआ, कोई थोड़ा स्वाल हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा उनका यही दाखी साथ दोनों चीजें एक साथ कैसे करेंगे, गरवाले कहते हैं, टीचर कहते हैं करियर पर फोकस करो, पर जब करियर पर फोकस कर रहा है, तब प्रेम पर भी फोकस आ रहा ऑए, तो तो नों का संतुलन नहीं बैठ सकता क्या? अरे बाल को तुम्हारे ही सवाल पूछ रहा हूँ मेरी समझ यह है कि सबसे बड़ा दुर्भागिया है कि करियर बनाने के उम्र और प्रेम करने के उम्र एक ही होती है और यह दोनों ही चीजें ऐसी है जो पूरा फोकस मांगती है तो ऐसे में आदमी कैसे बैलन्स करे मूल समस्य तो यह है ही लेकिन जब मुझसे बच्चे पूसते है क्लास के बच्चे के सर ऐसी ऐसी दुविधा है क्या करना चाहिए और प्रेम बड़ा गहरा हो गया है रहा नहीं जाता है तो मैं एक ही बात कहता हूँ कि कुछ दिन फिर प्रेम कर लो और मुझे बड़ा भरोसा है कि 20-25 दिन प्रेम करने के बाद फिर लगने लगता है कि कुछ और ही कर लेते हैं तो अगर प्रेम उथला है अगर प्रेम के विल देह का है अगर प्रेम केवल चेहरे की चमक देखके हुआ है अगर प्रेम केवल अदाइं देखके हुआ है अगर प्रेम केवल मेकप के बाद के चेहरे से हुआ है तो वो 20-25 दिन से उपर टिकेगा नहीं 20-25 दिन में असलियत सामने आई जाती है जब दो लोग बात करते हैं उनका पूरा स्तर आमने सामने आ जाता है वो मेक अप पीछे चला जाता है हैसियती आवकात सामने आ जाती है और अजिकान शबावलों में प्रेम का जो ग्राफ है वो यू बढ़के यू नीचे आता है तो जब नीचे आ गया तो मुक्त हो गए मुक्त होके पढ़ाई कर लो और यदि प्रेम ऐसा मिल गया सायोक से जो मुक्त करता है प्रेम में रहकर मुक्त करता है तो वो आपको पढ़ने से रोकेगा नहीं वो आपके पढ़ाई में सायक ही होगा इसलिए और मैं एक्सर कहता हूँ कि जिन्दगी एक ही है मैं उन बातों में बहुत कम विश्वास रखता हूँ कि बार बार जीवन मिलने वाला है मैं ये मान के चलता हूँ मिल जाए तो बढ़िया है पर मैं ये मान के चलता हूँ कि जीवन एक ही है एक ही है तो उसी को जीना है उसी में प्रयोग करने है और प्रयोग करने का मौका आए तो प्रयोग कर लेना चाहिए बाद में पस्ताने से अच्छा है कि हमने प्रयोग किया फेल हो गए फिर प्रयोग कर लेंगे कुछ और प्रयोग करेंगे लेकिन प्रयोग करने से पीछे हटना कायरों के निशानी है अच्छे जीवन जीने के लिए आपको आगे बढ़के एक्सपेरिमेंट्स करने ही पढ़ेंगे, कोई रास्ता है नहीं जी नागरिक को लेकर बहुत सारे सवाल आए